Hello friends, welcome back to my channel दिल की बातें, और आप हैं ज्योति के साथ। तो कैसे हैं आप लोग? और मैं कूद पड़ी हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, क्योंकि अभी अभी मैंने अपना लास्ट व्लॉग जो आप तक पहुँच गया है उसको अभी अभी मैंने ख़त्म किया है। उसका एंड पार्ट था वो उसे अभी अभी शूट किया है। तो आज है 1 मई और आज है मेरा बर्थडे, तो please wish me happy birthday and thank you <laughs> जिन्होंने विश किया है उनको। और कुछ भी नहीं है, lockdown में तो बहुत सारे लोगों को याद ही नहीं होगा, मेरी फैमिली में नहीं याद था। मतलब काफ़ी, जैसे कि पहले लोग 12 बजे विश कर देते थे, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ। इवन मेरे हस्बैंड ही भूल गए कि आज क्या तारीख है, क्या तारीख है। फिर उन्हें रात में याद आया 1:30-2 बजे कि अरे आज तो 1 तारीख है और चलो चलो भाई हैप्पी बर्थडे हैप्पी बर्थडे। तो कुछ मन खट्टा सा हो गया मेरा। उसका और भी रीज़न है कि आप बहुत कुछ सोच जाते हो कि आप जो है जब आप पूरे फैमिली क्या एक औरत रिलेटिव तक की जो है चीज़ें याद रखती है, सबका बर्थडे याद रखती है, एनिवर्सरी याद रखती है फटाफट कि अरे मेरे से पहले कोई ना विश कर दे। और जब आपकी बारी आती है तो लोग भूल जाते हैं, तो बहुत बुरा लगता है, अरे बाबा बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है। तो कुछ ऐसे ही बुरा मुझे भी लगा। खैर अब मूड थोड़ा थोड़ा ठीक है। और लास्ट व्लॉग में मैंने बताया कि जो है 29 के बाद 30 अप्रैल को मैं काफ़ी ज़्यादा थोड़ा सा मैं मेंटली भी सिक थी और <laughs> फिज़िकली भी मैं सीखी थी। लो एनर्जी थी, कोई भी अंदर से मोटिवेशन नहीं आ रहा था कि मैं व्लॉग करूं। तो उसकी कई सारी वजह थी, तो वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी कि जो है उस दिन मेरा ना केक नहीं अच्छा बन पाया था और मैं काफ़ी थक भी गई थी। पहले लंच बनाया, लंच बनाने के बाद फिर मैं केक में लग गई कि भाई बेटू का बर्थडे है, केक बनाना है, आ नहीं पा रहा है। तो जो है आईब्रोज़ में जब भी देखती हूँ तो मुझे जंगली पना याद आ जाता है। देखो कैसी आईब्रोज़ हो रही हैं, मतलब ऐसा हो गया ना अजीब सा। देखो lockdown कब खुलता है और कब, मैं तो सोच रही कोई प्लकर ही मिल जाता तो मैं कभी नहीं रखती हूँ ये सब चीज़ें। तो मैं ना अपने पॉइंट से हट गई हूँ, तो मैं पॉइंट पे फिर आ जाती हूँ। तो हुआ यूँ कि मैं बहुत थक गई थी, तो मैंने ऐसी मजाक मजाक में कहा कि जैसे आपको भी पता है कि मेरे भैया भी एक यहीं पे फंस गए हैं जो कि हम लोगों को छोड़ने आए थे। तो ऐसे ही हुआ कि जो मैंने कहा कि ऐसा अब रात का डिनर ऐसा है, तुम सब लोग मिल के बना लो, मेरी तो हिम्मत नहीं पड़ रही है।
और मेरा मूड भी नहीं सही और मुझे समझ में भी नहीं आ रहा कि मैं क्या बनाऊँ। तो संजू कहने लगे हम कैसे बनाएंगे, ये कैसे हो, तो ऐसी कई कई सारी बातों में बातें होने लगी हंसी मजाक में कि अरे हाँ मेरे लिए क्यों बनाओगे, पहले तो खूब बनाते। तो वाकई मेरे हस्बैंड बहुत अच्छा खाना बना लेते हैं, बट अब बनाते नहीं हैं। पहले बहुत बनाते थे। जब मेरी सास लोग बताती हैं कि जो है बहुत अच्छी कुकिंग, और आटा और रोटी तो अभी भी आपने देखी है कि रोटी सेकते हुए ब्लॉग में उन्हें लारा के लिए तो अब कर देते हैं, बट बहुत इंसिस्ट करना पड़ता है, रिक्वेस्ट करना पड़ता है, अपनी मर्ज़ी से कभी नहीं करते हैं अब। और बात ये कह देते हैं कि ना अब अपने हाथ का अच्छा नहीं लगता, अब तुम्हारे हाथ का अच्छा लगता है। लेकिन देखो यार, अपने हाथ का कभी कभी ये चीज़ मुझ पे भी अप्लाई होती है कि कभी कभी लगता है कि दूसरे का बनाया हुआ खाना भी हमें मिल जाए, हम भी ज़रा स्वाद से खा लें। तो ऐसा नहीं है कि जो है आपको ही अच्छा लगता है दूसरे का हाथ का और अपने हाथ का नहीं अच्छा लगता है। तो ये कॉम्प्लीमेंट तो है ही है, बट कहीं ना कहीं जो है एक बात दिल में लगने वाली कि क्या मेरा मन नहीं करता कि जो मतलब महीने के 30-31 दिन मैं बना रही हूँ, कभी कभी आप भी कुछ कुक कर दो। ऐसे तो खैर मैं जानती हूँ कि जॉब का बहुत बर्डन है। तो ये बातें हंसी मजाक में हो रही थी, तो हमने ऐसे कह दिया, हमने कहा lockdown का सबसे बड़ा नुकसान तो हम हाउसवाइफ को हुआ है कि सबकी तो छुट्टी है, सब तो मज़े कर रहे हैं, खूब सो रहे हैं, खूब टीवियाँ देख रहे हैं और जो है भरपूर मज़े कर रहे हैं, बट जो घर की गृहिणी है वो हर वक्त चूल्हे में घुसी है। दिन होता है, सुबह होती है, रात होती है, किचन से उसको छुट्टी नहीं मिलती है। उसके काम तो एज़ यूजुअल जो थे उससे भी ज़्यादा बढ़ गए हैं और इस बात पे सब एग्री करेंगे कि हाउस वाइफ के इस lockdown के पीरियड में काम बहुत बढ़ गया है। इनफैक्ट मैं तो यही कहूँगी कि मेरा बहुत बढ़ा हुआ है। दुनिया भर के खाने, दुनिया भर के वो बच्चों का जो स्कूल का होमवर्क था वो भी घर ही पे आ रहा, मतलब स्कूल वर्क जो था, जो क्लास में कराना था वो भी टीचर्स जो है पूरे के पूरे चैप्टर्स जो है भेज रही हैं, वो भी करवाना होता है, चीखना चिल्लाना, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से लगता है कि यार lockdown में सबसे ज़्यादा जो अगर काम कर रहा है, मैं घर की बात कर रही हूँ, डॉक्टर पुलिस की बात नहीं कर रही हूँ, मैं अपने जैसे लोगों की बात कर रही हूँ, तो वाकई हम लोगों का है। तो उस पर मेरे भैया ने कहा कि अरे तुम बनाओ ना, तुम्हारे पास और काम ही क्या है, खाना ही तो बनाओगी। तो ये बात मुझे इतनी हर्ट हुई कि मतलब एक ना बात ये हो जाती है कि आपका चाहे हस्बैंड हो, चाहे बेटा हो, चाहे पिता हो, चाहे जो है आपके भाई हो, वो जो एक मेल ईगो और एक जो मेल थिंकिंग होती है वो सब में होती है, कुछ में थोड़ी होती है, कुछ में ज़्यादा होती है। कुछ लोग उस मेल ईगो को, मेल थिंकिंग को कभी कभी निकालते हैं और कुछ लोग उसी के हिसाब से अपनी लाइफ जीते हैं। मतलब ये है कि समय आने पे बोल ज़रूर देते हैं। तो मैंने कहा क्यों भाई मेरा मतलब जो है मैं मतलब इसके अलावा खाना ही तो बनाते हो, ऐसी कुछ कहा मुझे एग्जैक्टली याद नहीं, बट मुझे वो बात बुरी लगी कि यार खाना ही तो बनाते हो, तुम्हारा काम है खाना बनाना, तो तुम खाना बनाते हो और काम ही क्या है। तो मतलब और काम ही क्या है, ये क्या कम बड़ा काम है कि हम 3 टाइम का 4 टाइम का खाना बना रहे हैं और जो है घर देख रहे हैं, संभाल रहे हैं। जब कोई lockdown वाला पीरियड जैसा सीन होता है तो आपको बहुत कुछ सोचना ही पड़ता है यार, अब खाना क्या बनाए, अब ये क्या करे, तो अब रायता भी होना चाहिए, तो अब सलाद भी होना चाहिए, तो सब्जी भी अच्छी होनी चाहिए। तो आज कुछ कल ये बनाया था, आज क्या बनाया, सब दिन स्पेशल स्पेशल वाला सीन चल रहा है। तो ये चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगी और मुझे मतलब दुख हुआ कि यार एक लड़की या एक औरत जो है जब आपका भाई ऐसा बोल दे तो फिर आप किसके सामने रोना रोने जाएं, है ना, अपना दुख। तो वही बात हो गई, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा ये बात। हालांकि कंडीशंस काफ़ी सुधर रही हैं, अब बहुत से लोग जो है कोऑपरेट करते हैं अपनी वाइफ के साथ। इनफैक्ट मैंने अपनी रियल लाइफ में तो नहीं देखा इतना कोऑपरेट जितना मैं यूट्यूब पे देखती हूँ। अब जो है वो बिल्कुल मतलब सही है या फेक है कि मैं बहुत सारे व्लॉग्स देखती हूँ और देखती हूँ कि हस्बैंड बहुत गुडी गुडी है, बहुत हेल्पफुल हैं, बर्तन धुल रहे हैं, खाना बना रहे हैं और जो सब कर रहे हैं। लेकिन मैंने रियल लाइफ में नहीं देखा है इतना। रियल लाइफ में मैंने जितने भी मेल पर्सन देखे हैं, अपनी ही फैमिली में देखे हैं, मैं बिल्कुल झूठ नहीं बोलूँगी, सब अच्छे हैं, मेरे पापा अच्छे हैं, मेरे भाई अच्छे हैं, मेरे हस्बैंड बहुत अच्छे हैं। बट लेकिन बात जहाँ एक पुरुष की आती है तो उसमें उनकी गलती नहीं है, उसमें गलती हमारी कल्चर की है, हमारे सराउंडिंग्स की। क्योंकि एक इंसान जो होता है वो अपनी सराउंडिंग्स से ही अपने मतलब आसपास की चीज़ों से, अपने घर में सिखाई हुई बातों से, अपने घर के लोगों के आचार विचार को देखते हुए ही उसकी पर्सनालिटी डेवलप होती है। तो वो जो है उनकी गलती नहीं है, उन्होंने जो सीखा है, जो पाया है, जो देखा है, उसी के अकॉर्डिंग वो अपना जो है ये चीज़ बिहेवियर है उनका। तो मैं उनकी गलती भी नहीं दे रही हूँ, लेकिन अब कुछ कुछ सुधर रहा है। लेकिन ये चीज़ मैंने यूट्यूब पे बहुत देखी है कि बहुत अच्छे अच्छे हस्बैंड मैंने देखे हैं यूट्यूब पे, लेकिन उतना अच्छा शायद मैंने अपनी रियल लाइफ में आसपास नहीं देखा है। मैंने जैसे कि बताया, मेरी फैमिली, मेरे पापा को भी मैंने ऐसे ही देखा है कि अगर ऐसा कुछ होता था तो बोल देते थे। तो ये बात मैं स्टेप बाय स्टेप देखती ही आई हूँ और सुनती ही आई हूँ कि यार औरत का ये ड्यूटी ये थोपी गई है या कैसी है, क्या है, इसको आप फ़र्ज़ समझ लीजिए, इसको आप जो है ड्यूटी समझ लीजिए, कर्तव्य समझ लीजिए, औरतों का धर्म समझ लीजिए। तो ये चीज़ें कभी कभी आपको पिंच हो जाती हैं कि हम कौन सा रोज़ कह रहे हैं कि नहीं हम खाना नहीं बनाएंगे या तुम ही बनाओ, बट कभी कभी ऐसा होता है। लेकिन बस बात वही है कि जो है मेरा तो काम है और मुझे करना है, तो मैं ये करती हूँ और खुशी खुशी करती हूँ। लेकिन कभी कभी बहुत ज़्यादा इस चीज़ से मुझे बहुत चिढ़ मचती है जब कोई मुझे पॉइंट आउट करके मुझे मेरी ड्यूटीज़ काउंट कराने लगता है कि तुम्हारा तो ये काम ही है, या ये कहने लगता है, या मेरे काम को, जो ये घर का काम है, ये मैं सारी लेडीज़ से पूछना चाहूँगी कि कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि जब आपके कोई भी जो है घर का मेल जो है, चाहे वो आपका भाई हो, आपका हस्बैंड हो, अगर वो ये कहने लगता है ना कि ये तो क्या हुआ, खाना ही तो बनाती हो, या जो है तुम्हारा तो काम बस खाना ही बनाना तो है और क्या करना है, तो आपको दुख होता है कि नहीं? क्योंकि क्या खाना बनाना या घर संभालना या जो है क्या कह सकते हैं बच्चों को देखना या पूरे घर की जिम्मेदारी क्या कम छोटा काम है? तो बस बाकी आप लिखिएगा। हाँ, तो अपनी राय ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। मिलूंगी थोड़ी देर में आपसे, आगे क्या क्या होता है देखिएगा। कुछ स्पेशल नहीं होना है, जो lockdown का रूटीन है वही होगा, ठीक है। तो अभी मूड थोड़ा सा सही हो गया है, थोड़ी सी अंदर की बातें आप लोगों के साथ शेयर करके, और आपका क्या व्यू पॉइंट है ज़रूर बताना।
तो फ्रेंड्स, अब मैं आ गई हूँ किचन में और लंच बनाने जा रही हूँ। तो लंच में मैं बनाने जा रही हूँ आज मटर का निमोना और चावल, रोटी, दही, बस यही है आज लंच में। तो अभी मैंने कढ़ाई चढ़ाई, कढ़ाई की हालत जो आप देख रहे हो, एक्चुअली ये लोहे की है और बहुत रेयरली चढ़ती है। जब ऐसा ही कोई व्यंजन मुझे बनाना होता है, जैसे निमोना है, करेल है या कढ़ी है और ज़्यादा बनाना होता है, तब हम इसे चढ़ाते हैं। तो जब ज़्यादा ज़्यादा दिन पे कोई लोहे का बर्तन चढ़ता है ना, तो उसमें ऐसे ही दाग से पड़ जाते हैं। हालांकि ये बहुत अच्छे से साफ़ है, इसको यूज़ करने से पहले भी मैंने बहुत अच्छे से साफ़ किया है। तो मैंने मेथी का तड़का दिया, मेथी और हींग का, और उसके बाद लहसुन मसाले के साथ ही एक बार ग्राइंड कर लिया था, तो वो सारे मसाले मैंने डाल दिए हैं। जब मसाला अच्छे से तेल छोड़ने लगेगा तब हमने जो मटर पीसी है, ग्राइंड की है, उसको मैं इसमें डाल दूँगी। तो ये मटर है जो मैंने ग्राइंड करके रखी हुई है। और एक साइड पे मैंने राइस रख दिए स्टीम होने के लिए। तो जो है आजकल स्टीम करके ही राइस खाए जा रहे हैं, घर में सब लोग हैं। तो तेल छोड़ने लगा है ये मसाला और इसमें मैंने ये मटर डाल दी है जो मैंने पीस के रखा था। और इसको भी मैं अब इतनी देर तक भूनूंगी जब तक ये मटर से भी अच्छे से ऑयल बाहर ना आने लगे, यानी सेपरेट ना होने लगे। क्योंकि टेस्ट तो सभी मतलब टेस्ट तो तभी आता है जब आपकी चीज़ें बहुत अच्छे से भुन जाएं। तो मैं इसको अच्छे से भूनूंगी और जो है तब जो है टेस्टी टेस्टी निमोना बनेगा। तो जो है अब यही है। और तब तक मैं जब तक ये भुन रहा है तब तक मैं आटा निकाल के उसे गूंदने की कोशिश करती हूँ। तो ये आटा मैं गूंदने लगी हूँ निकाल के, और इसको मैं अच्छे से मल के रख दूँगी। तो थोड़ी देर में ये फूल जाएगा, मतलब जो इसके पार्टिकल्स होते हैं वो फूल जाते हैं। वैसे भी आटा बहुत अगर इमरजेंसी हो तो भाई तुरंत गूंद के बना लो, लेकिन अगर टाइम है आपके पास तो गूंद के रख दो कम से कम 10-20 मिनट के लिए, तो और अच्छी सी रोटियां बनती हैं। तो इधर मेरा ये भी भून रहा है और देखिए गौर से देखिए इसमें से तेल बाहर आने लगा है। तो अब बस इसमें ग्रेवी के लिए जितना गाढ़ा खाना होता है, पतला खाना होता है, उस हिसाब से पानी डाल के और इसको पकाना है। इसको जितना अच्छे से पकाते हैं उतना ही सोंधापन आता है। तो ये आटा भी हो गया मेरा, राइस भी बन गए और अब मैं रोटी बना लूँगी। और जब तक इसमें मैं पानी डाल के इसे पकाऊंगी जब तक रोटी बनाऊंगी। जब सारी रोटियां बन जाएंगी तो ही मैं जो है इसको बंद करूँगी। तो ये मैंने जो आलू के पीसेस जो पहले से ही मैंने फ्राई करे थे ऑयल में, वो डाल दिए हैं। तो बहुत से लोग इसमें थोड़े मटर के दाने भी डाल देते हैं, बट मैं नहीं डालती क्योंकि मेरे तो सारे घर वाले निकाल ही देते हैं मटर के दाने, because उन्हें नहीं पसंद है मटर के दाने इसमें। तो अगर जो है आप लोगों को अच्छे लगते हो तो मटर के दाने भी डाल के अच्छा ही लगता है। तो मेरा खाना लगभग बनने ही वाला है और थकावट तो है जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, लेकिन किचन का काम तो होता ही रहेगा। तो हम लोग इतना गाढ़ा नहीं खाते हैं। अभी इसमें और पानी डालूंगी। तो ये बन गया मेरा निमोना और रोटी भी बन गई है।
तो ये संजू शाम का वक्त है, शाम का क्या 9 बज गए हैं और मैं सो गई थी और खाना भी ऐसे ही हल्का फुल्का बनाना है। तो ये साउथ एक्स में कोई बहुत बड़ी शॉप खुली थी, तो ये केक लेके आए मेरे लिए, वो एक कंपनसेशन है जो मैं नाराज़ हो गई थी। तो ये जो केक लाए बहुत ही टेस्टी केक था, पाइनएप्पल फ्लेवर था। और एकदम से मुझे जगाया तो मैं बिस्तर में ही थी, उन्होंने कहा यहीं काट लो। और जो है मैंने उन्हें मना किया था क्योंकि ये केक बहुत महंगा पड़ गया, इतना छोटू सा केक है, क्योंकि lockdown पीरियड चल रहा है और बहुत ही मतलब, अब मैं उसका नाम नहीं बताऊंगी, बहुत बड़ा सा अजीब सा नाम है। तो वो है वहाँ पे, वो खुली हुई थी तो वहाँ से ख़रीद के लाए थे। तो मैं यही कह रही थी कि जब बेटू के बर्थडे में नहीं कटा तो फिर मेरे बर्थडे में क्यों। तो फिर हम तीनों ने मिल के ये केक काटा था। और मुझे देखिए इतना भी नहीं समझ में आया कि कैंडल पहले ब्लो नहीं किया है, कैंडल्स ऐसे ही जल रहे हैं और केक कट गया। <laughs> बाद में यशु कह रहा मम्मा कैंडल्स तो ब्लो ही नहीं की, तो उसने फिर कैंडल्स ब्लो किया। और संजू बैठे हैं, सब लोग हैं, 9 साढ़े 9 का शायद वक्त हो रहा है। तो केक कट गया और मैं ब्लैंकेट में हूँ, एसी चल रहा था तो मैं ब्लैंकेट ले लेती हूँ, ज़रूरत पड़ती है। तो कुछ इस तरीके से बस यहीं तक मेरा ये व्लॉग है और यहीं से मैंने ख़त्म कर दिया था, आगे मैंने नहीं कंटिन्यू किया क्योंकि काफ़ी बड़ा हो गया ये व्लॉग। और ऐसा मना मेरा बर्थडे, और जो भी मैंने आपसे कहा है उसको आप सुनिएगा, समझिएगा और उस पर अपनी प्रतिक्रिया यानी रिएक्शन ज़रूर दीजिएगा। और कैसा लगा ये मेरा व्लॉग ये भी ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसे शेयर करिए, सपोर्ट करिए, बहुत ज़रूरत है आपके सपोर्ट की। तो केक बहुत ही अच्छा था, बहुत टेस्टी था। और सब लोग बैठे हुए हैं यहीं पे जो है, इसी मिठास वाले फ्लेवर के साथ मैं ये जो है व्लॉग यहीं ख़त्म करती हूँ। मिलूँगी आपसे नेक्स्ट व्लॉग या नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना खूब ख्याल रखना है, आपको खूब खुश रहना है, घर में रहना है और अपने आप को सैनिटाइज़ करते रहना है और अपना खूब ख्याल रखना है। Bye bye, take care.